असलाम अलेकुम फ्रेंड्स वेलकम टू माँ चैनल मज़र में हूँ आईए फ्रेंड्स बिना टाइम वेस के आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स अभी मैं चो में दिल्चस्पी है अभी इंट्रेस्ट है मैंच में अभी इंट्रेस्ट खतम नहीं हुआ है अभी कि अभी पहला नमबर स्लेक्ट नहीं हुआ कि पहला नमबर किस टीम का है रंपुर् राइडर है कॉमिला विक्टोरियन न है चिटागोंग वीकिंग्स है या ढाका डाइनामाइट्स है या राशयहिकृंग है अभी पहला नमबर किसी का भी कन्फरम नहीं हुआ है तो लेकिन अभी क्यूंके सभी का एक एक मैच रहता है और अभी कुछ भी हो सकता है किरकट है, किरकट बाइच चांस है ये सभी कोई बता है तो बहराल हम बात करेंगे कि राशाही किंग्स और बामकाबला भाकी तो तीन टीम सेमी फाइनल में चली गई है, पहुंच चुकी है लेकिन इन दो टीमों का पिसमे मकाबला चल रहा राशाही किंग्स और भाका डाइनमैट्स भाका डाइनमैट्स का आज मैच था हार गई है, बड़ा जबरदस मकाबला हुआ लेकिन बस कुछ बैड़ लग चल रही है धाका डाइनमैट्स की, जो के हार गई है तो यह आप देख सकते हैं वीडियो में राशाही किंग ने बारा मैच प्ले की है छे मिन ने छे लूज है, बारा पॉइंट है उसका रन रेट माइनस में चल रहा है माइनस 0.518 धाका डाइनमैट्स ने 11 मैच प्ले की है पांच विन है, छे लूज है जीरो ड्रा है और 10 पॉइंट है इसके और इसका रन रेट प्लस में चल रहा है प्लस 0.844 तो यह एक मैं जीते तो रन रेट में ये राचाहि किंग से उपर चिलि जाएंगी और ये इजी ली आगे सेमी फाइनल में कॉलिफाई कर जाएंगी तो और इसका लास्ट मैच कल है दो तारीख को धाका डाइनमैट्स और बाम काबला कुलना टाइटन्स धाका डाइनमैट्स का कल मैच है ये बस धाका डाइनमाइट्स की समझ से बाहरे क्या हो रहा है पिछली दफ़ा हमारे ये पाकिस्तान में टीम थी मुलतान सुल्तान न्यू टीम बनी थी उसके साथ ये हुआ था शुरू से वो टॉप जा रही थी एंड पे हारती हारती हारी कहीं टॉर्नमेट्स से भाहर हो गई और इस दफ़ा ये ढाका डाइनमाइट्स के साथ भी कुछ ऐसा हो रहा है और शुरू में सबसे उपर जा रही थी और अब आखिर में हारती हारती सबसे पीछे रह गई गई है और फुल खत्रे में पड़ गई है कल मैच जीतेंगी तो आगे जाएंगी वरना ये टॉर्नमेट्स से बाहर हो जाएंगी और राशाही किंग्स आगे चली जाएंगी अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें शेयर करें और मजीर टेबल्स की वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लें और इसके साथ जो बैल का इकन है उसको भी क्लिक कर लें ताकि हमारी हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो अपलोड होते ही उसका एक नोटिसकेशन आपको मिल जाए थांक्स पर वाचिए अलाफिछ